देश की राजधानी दिल्ली में मौसम फ्लाल सुहाना है ना सिर्फ दिल्ली बलकी पूरे उत्तर भारत के राज्यों का मौसम सुहाना बना हुआ है आज आंशिक रूप से बादल चाये रहेंगे अधिक तमतापमान 31 डिग्री और नियूंतन तमतापमान 15 डिग्री के आसपास रह सकता है लेकिन दिल्ली NCR में बादल तो चाये हैं मगर बारिश दूर है इस बीच मौसम विभाग ने पस्चिम और मद्य भारत में बारिश और ओले पढ़ने की संभाव न जताई है आईए जानते हैं बाकी राज्यों का क्या हाल है उत्तर भारत के कई राज्यों के मौसम ने आज गर्मी से निजाद दिलाई है दिल्ली के साथ साथ पंजाब, यूपी, हर्याना, उत्राकंड, हिमाचल परदेश में फिलहाल बारिश होने की संभावना नहीं है बारिश ना होने की वज़ा से फरवरी में ही तापमान में बड़ौतरी दर्ज की जा रही थी बात की जाए दिल्ली में अधिक्तम तापमान 31 और नियुन्तम तापमान 15 डिगरी से अधिक बना हुआ है वहीं अगले हफते यानि 9 मार्च तक अधिक्तम तापमान 32 से 33 डिग्री सेल्सेस तक रहने की उम्मीद है जबकि नियुन्तम तापमान 15 से 16 डिग्री के आसपास बना रहेगा तो वहीं IMD के अनुसार 6 मार्च को दिल्ली के तापमान में मामूली कमी आएगी इस दोरान अधिक्तम तापमान 30 डिग्री और नियुन्तम तापमान 16 डिग्री के आसपास रह सकता है तो वहीं 7 मार्च से 10 मार्च तक अधिक्तम तापमान 32 से 33 डिग्री और नियुन्तम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस बने रहने की उम्मीद है मौसम पुर्वनुमान एजेंसी स्काइमेट के मुताबे राजिस्थान पशिम मद्य परदेश उत्तर मद्य महरास्ट गुजराच छेत्र उत्तर कोकन और गोवा आसम और अरुनाचल परदेश के कुछ हिस्सों में बारिश और गरज के साथ बोचारे पड़ सकती है तो महीं 6 मात से 36 गड़ और पूर्वी मद्य परदेश के कुछ हिस्सों में बारिश संभव है मौसम विभाग के मुताबिक नजर डालने तो उत्राखंड हिमाचल परदेश में हलकी बारिश और बोंदा बांदे की गतिविदियां देखने को मिल सकती है आईमडी के नुसार बारिश वाला दिन उसे ही कहा जाता है जब एक दिन में 2.5 mm या उससे अधिक बारिश दर्च हो तो महीं आईमडी ने होली से पहले राजिस्थान समेथ पस्चिम और मध्य भारत के अधिकतर हिस्सों में मध्यम से तेज बारिश पढ़ने की संभाव न जहताई है राजिस्थान मध्य परदेश चतिसगर्ड महरास्ट और गुजरात में 6-8 मार्च तक हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है 6 मार्च को तापमान में मामुली कमी आएगी अधिकतम तापमान इस दिन 30 डिग्री और 99 तापमान 16 डिग्री के आसपास रह सकता है 7-10 मार्च तक अधिकतम तापमान 32-33 डिग्री और 99 तापमान 15 डिग्री के आसपास रह सकता है हुली से पहले राजिस्थान समेत पस्चिम और मध्य भारत के बड़े हिस्सों में तेज बारिश और ओले पढ़ने की उम्मीज जताई जा रही है आइमडी ने कहा है कि पस्चिम हिमाले छेतर में रविवार को छिटपुट बारिश या बरवारी की भी संभावना है